Kya Diabetes के मरीज़ चिकन खा सकते हैं? आजकल एक ट्रेंड चल रहा है कि चिकन नहीं खाना है, एनिमल प्रोडक्ट्स नहीं खाना है, क्योंकि अगर आप एनिमल प्रोडक्ट्स खाते हैं तो आपको डायबिटीज़ हो जाता है, या फिर आपको डायबिटीज़ है और अगर आप एनिमल प्रोडक्ट्स खाएंगे तो आपका बॉडी अल्कलाइन नहीं होगा, आपका बॉडी एसिडिक हो जाएगा और जिसकी वजह से आप अपना डायबिटीज़ रिवर्स नहीं कर सकते। तो आज के वीडियो में इन सारे विषय पे चर्चा करेंगे, तो बने रहिए मेरे साथ और इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर anupam ghose है, मैं एक डायबिटीज़ कोच हूँ और एक फिटनेस न्यूट्रिशन स्पेशलिस्ट। और आज एक बहुत ही गंभीर टॉपिक पे बात करेंगे, वो है Kya Diabetes के मरीज़ चिकन खा सकते हैं, या फिर चिकन खाने से डायबिटीज़ हो जाता है, या फिर आपको डायबिटीज़ है तो आपको सारे एनिमल प्रोडक्ट्स बंद कर देने चाहिए। आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग टॉपिक है ये, क्योंकि आपको यूट्यूब में, इंस्टाग्राम में, फेसबुक में आपको ऐसे बहुत सारे बुद्धिजीवी लोग मिल जाएंगे जो आपको ये सलाह देंगे कि एनिमल प्रोडक्ट्स आपको छोड़ देने चाहिए अगर आपको डायबिटीज़ है, और अगर डायबिटीज़ नहीं भी है, अगर आप एनिमल प्रोडक्ट्स खाते रहेंगे तो आपको डायबिटीज़ हो जाएगा।
कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये?
तो क्या ये सच है? तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये सरासर जो है झूठ है, मिथ है और ऐसा कोई साइंटिफिक स्टडीज़ नहीं है जिसमें ये लिखा गया है, देखा गया है कि अगर आप चिकन खाएंगे तो आपको डायबिटीज़ हो जाएगा। ऐसा कोई साइंटिफिक स्टडी नहीं है जहां पे ये लिखा गया है कि चिकन खाने से डायबिटीज़ हो जाता है या डायबिटीज़ है तो चिकन नहीं खाना चाहिए।
हिपोक्रेसी की भी सीमा होती है।
बल्कि इसका उल्टा हमारे पास बहुत सारे एविडेंस हैं, बहुत सारे ऐसे एविडेंस है, साइंटिफिक पेपर्स है, जहां में ये देखा गया है कि अगर आप डायबिटिक है और अगर आप प्रोटीन इंटेक बढ़ाते हैं, और प्रोटीन इंटेक कहाँ से मिलेगा आपको? प्रोटीन इंटेक आपको मिलता है लीन प्रोटीन से, जैसे कि चिकन हो गया, ठीक है, यहाँ से आपको अच्छे प्रोटीन मिलते हैं। और चिकन खाने से आपको डायबिटीज़ नहीं होता है, बल्कि अगर आपको डायबिटीज़ है तो आपका डायबिटीज़ रिवर्स भी हो जाता है। और मैंने खुद अपना डायबिटीज़ जो है रिवर्स किया है साढ़े पाँच साल पहले, और मैं रोज़ चिकन खाता था और अभी भी रोज़ चिकन खाता हूँ। तो चिकन खाने से डायबिटीज़ नहीं होता है। डायबिटीज़ के मरीज़ चिकन बिल्कुल खा सकते हैं, और अगर चिकन खाएंगे तो आप अपना डायबिटीज़ जो है जल्दी रिवर्स कर सकते हैं, क्योंकि चिकन में कार्बोहाइड्रेट बिल्कुल नहीं होता है, ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो है वो ज़ीरो होता है, और जिसकी वजह से उसकी ग्लाइसेमिक लोड भी ज़ीरो होता है। तो ग्लाइसेमिक इंडेक्स ज़ीरो है, ग्लाइसेमिक लोड ज़ीरो है, तो इसका मतलब है अगर आप चिकन खाएंगे तो आपके शुगर लेवल को नहीं बढ़ाएगा। लेकिन ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो आपको कहेंगे चिकन जो है एनिमल प्रोडक्ट है, और एनिमल प्रोडक्ट अगर आप खाएंगे तो आपका बॉडी जो है एसिडिक हो जाएगा। अगर आपका बॉडी एसिडिक हो जाएगा तो आपको इन्फ्लामेशन होगा, इन्फ्लामेशन होगा तो फिर डायबिटीज़ होगा, या फिर डायबिटीज़ है तो डायबिटीज़ रिवर्स नहीं कर सकते। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपका बॉडी में इतना क्षमता है कि वो आपके बॉडी को बैलेंस करके रखे, एसिडिक और अल्कलाइन बैलेंस करके रखता है, ठीक है। तो आपको बॉडी को अल्कलाइन बनाना ज़रूरी नहीं है डायबिटीज़ रिवर्सल के लिए। और मैं खुद इसका एक सबूत हूँ और मेरे हज़ारों पेशेंट्स जो है जो नॉनवेज खा के अपना डायबिटीज़ रिवर्स कर रहे हैं, वो भी एक एग्जाम्पल है, वो भी एक टेस्टिमोनियल है कि आप नॉनवेज बिल्कुल खा सकते हैं, चिकन बिल्कुल खा सकते हैं। और आप अगर चिकन खाते हैं तो बिल्कुल खाइए, छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा कि जो लोग चिकन नहीं खाते वो चिकन खाना शुरू करते, बिल्कुल भी ऐसा नहीं कह रहा हूँ। लेकिन अगर आप चिकन खाते आ रहे हैं तो चिकन छोड़ने की ज़रूरत नहीं है डायबिटीज़ रिवर्सल के लिए। चिकन खाएंगे तो उल्टा डायबिटीज़ रिवर्स जल्दी हो जाएगा, क्योंकि चिकन में लीन प्रोटीन होता है और प्रोटीन बहुत ज़रूरी है आपके डायबिटीज़ रिवर्सल के लिए। चिकन का बहुत सारा बेनिफिट है। अगर आप चिकन खाते हैं तो प्रोटीन मिलेगा। प्रोटीन बहुत इंपॉर्टेंट है आपके शरीर के लिए, आपके इम्यूनिटी के लिए, आपके मसल के लिए। अगर आपको अपना मसल बढ़ाना है, ठीक है, अगर आपको मसल बढ़ानी है तो आपको प्रोटीन लेना पड़ेगा। और ज़्यादातर जो ये दावे करते हैं कि प्रोटीन नहीं चाहिए, नॉन वेज मत खाइए, देखिए उनके मसल मास देखिए, उनके बिल्कुल भी मसल मास नहीं होंगे, चेहरा वगैरह जो है उनका देखना चूहे जैसा <laughs> होगा और हाथ पैर एकदम पतले पतले होंगे। तो वैसे लोग जो है वो प्रोटीन लेते नहीं है और इसलिए आपको कहते हैं कि नहीं लेना चाहिए। लेकिन अगर आप प्रोटीन नहीं लेंगे तो फ्यूचर में आपको बहुत सारे प्रॉब्लम हो सकते हैं। आपका इम्यूनिटी बहुत कमज़ोर होगा, आपका हड्डी जो है वो कमज़ोर होगा, और अगर आपका मसल और हड्डी जो है वो कमज़ोर होगा तो आपको फ्यूचर में ऑस्टियोआर्थराइटिस, आर्थराइटिस, ऑस्टियोपोरोसिस, ये सारे बीमारी हो सकते हैं। तो इसलिए प्रोटीन बहुत इंपॉर्टेंट है। और चिकन आप अगर खाना चाहते हैं तो बिल्कुल खाइए, खा रहे हैं तो खाते रहिएगा, चिकन को छोड़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि चिकन में बहुत अच्छा प्रोटीन होता है, लीन प्रोटीन होता है। लीन प्रोटीन का मतलब है सिर्फ और सिर्फ प्रोटीन होता है, उसमें कार्बोहाइड्रेट तो बिल्कुल नहीं होता है और फैट की मात्रा भी उसमें बहुत कम होता है। तो आपने देखा होगा जब भी किसी को सर्दी खांसी होता है तो ज़्यादातर डॉक्टर्स पहले के ज़माने में आपको रिकमेंड करते थे कि आप रात को चिकन सूप पी लीजिए। चिकन सूप पीने से आपकी इम्यूनिटी बढ़ती है और जिसके कारण आपका जो इन्फेक्शन वगैरह है उसको भी ठीक करने में मदद करता है, ठीक है। तो चिकन ज़रूर खाइए, डायबिटीज़ है तो। मैंने अपने डायबिटीज़ रिवर्स करी है चिकन खा के, हज़ारों लोग अपने डायबिटीज़ रिवर्स कर रहे हैं चिकन खा के। तो चिकन खाना कोई बुरी बात नहीं, अगर आप खाना चाहते हैं तो बिल्कुल खा सकते हैं। और अगर आप अपना डायबिटीज़ रिवर्स करना चाहते हैं तो आपको diaafit डाइट फॉलो करना चाहिए। diaafit डाइट क्या है? एक सिस्टम है, एक कॉन्सेप्ट है, एक कैलकुलेशन है। इसमें आपको 26% जो है आपको कार्बोहाइड्रेट लेना है अपना टोटल डेली एनर्जी एक्सपेंडिचर का, ठीक है। जितना भी आपका कैलोरिक रिक्वायरमेंट है डेली बेसिस पे, उसका 26 परसेंट, छब्बीस प्रतिशत आपको कार्बोहाइड्रेट से लेना है। और प्रोटीन जो है उसको रखना है 1.5 ग्राम पर केजी body weight. So for example अगर आपका वजन जो है 80 किलो है तो आपको कम से कम 120 ग्राम प्रोटीन रखना है। ज़्यादा भी रख सकते हैं, कम नहीं रखना है, ज़्यादा भी रख सकते हैं। लेकिन अगर आपका किडनी अफेक्टेड है, ई जी एफ आर आपका कम है, यूरिक एसिड बढ़ा हुआ है, क्रिएटिनिन लेवल बढ़ा हुआ है, तो उस कंडीशन में आपको 0.8 ग्राम के आसपास प्रोटीन रखना चाहिए, ठीक है। बाकी जो कैलोरीज है वो आपको फैट से लेना है, हेल्दी फैट से लेना है। हेल्दी फैट में आपको नट्स एंड सीड्स आ जाते हैं, जैसे कि आलमंड्स हो गया, अखरोट हो गया, इसके बाद सीड्स बहुत सारे हैं, sunflower seed, pumpkin seed, chia seed, flax seed, ये सारे चीज़ अगर आप लेंगे तो आपको हेल्दी फैट मिलेगा, ठीक है। तो डायबिटीज़ है तो चिकन ज़रूर खाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं भी खाता हूँ, आप भी खाइए, एंजॉय करिए। बहुत सारे चिकन के डिशेस आप बना सकते हैं। और डायबिटीज़ रिवर्स करनी है तो चिकन के साथ साथ diaafit डाइट फॉलो करिए, तो आप भी अपना डायबिटीज़ रिवर्स कर सकते हैं। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों को मैं देख रहा हूँ चिकन खाना छोड़ दे रहे हैं, क्योंकि कुछ बुद्धिजीवी लोग आपको आके यूट्यूब में बता रहे हैं कि चिकन खाने से बॉडी जो है एसिडिक हो जाती है और उसके कारण आप डायबिटीज़ नहीं रिवर्स कर सकते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। एक चीज़ और मैं बताना भूल गया कि चिकन में प्रोटीन तो होता ही होता है, साथ में पोटेशियम भी होता है, साथ में कैल्शियम भी होता है, साथ में आयरन भी होता है। तो बहुत सारे पोटेशियम, फिर आयरन, फिर कैल्शियम, तो इन अदर वर्ड्स आप कह सकते हैं विटामिन्स एंड मिनरल्स भी आपको मिलते हैं, जो कि आपके सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए चिकन ज़रूर खाइए। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से भी आपने कुछ ना कुछ अच्छा सीखा होगा। मैं मिलूंगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ, तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।